मैं गुष्टा की क्यों मैं हम गजवागत कर देता हूं मैं गुष्टा की जैसा कि मैं पहले बता रहा था कि एक बड़ी सक्षित हमारे बीच में आने वाली है हमने इस कारिकरम में कोसिस की हैं कि जो इस इसू से डारेक्ट और इंडारेक्ट जुड़े हुए हैं और कहीं न कहीं परियाण पानी से वो काम करते हैं तो हमारे लिए बहुत फक्र की बात है जैसे सीपी सीबी के साइंटिस्ट है जामिया मिलिया के साइंटिस्ट है और देशक, सिरिमती, दीक्षा भंडारी जी हमारे बीच में मैं चाहूँ एक बार जोड़दार तालियों से आप स्वागत करें और मैं मैं बहुत फक्र के साथ ये कहना चाहता हूँ कि जितने भी लोगों ने मुझे मैडम के बारे में बताया कि बहुत कम अधिकारी होते हैं जो बहुत लगन और सिद्धत के साथ जो उनको जिम्मेदारी मिलती है क्योंकि परियान आजकल एक जंगल और परियान ऐसा छेतर है जो मतलब एक खाली एक क्लेमर का काम हो गया है कि लोग थोड़े दिन आते हैं काम करते हैं फोटो किचाते हैं प्लांटेशन के फोटो किचात हैं और अपना उससे फेस्बुक यूटूबर कहीं करके उसको छोड़ देते हैं और एक लीविल पर काम नहीं जा पाता लेकिन में जितना काम करती हैं जिले में जिस तरीके की मीडिया रिपोर्ट्स हैं लोग बताते हैं तो में वो बहुत काबिले तारिफ है आप आएं औ और हमें लगता है अब हमारा कारी करम जो हम चाहते थे 100% अचीवमेंट हमारी एकोसिस थी कि कैसे ही करके मरला जो सेक्शन 144 है 100 का एक नंबर हो जाए जो उससे जादा है और हमारे जो 3-4 बहुत विशिष्ट जिनको हमने बहुत मन से बुलाया था कि मैं हमारी चीप तो मैं आपको पूरी आयोजन समीति के तरफ से स्वागत करता हूँ मैं चाहूँगा स्वासनी जी इसको आगे बढ़ाए तालियां बहुत कम है मैं के स्वागत में मैं चाहूँगी कि पुर्जोर तालियों के साथ हम उनका स्वागत करें अभिनंदन करें आदैनिया श्रीमति दीक्षा बंडारी जी वाकई जिस तरह से वो अपनी तमाम प्रशासनिक व्यास्तताओं के बावजूद भी पर्याव अपन भाव से काम कर रही है वो काबिले तारीफ है और मैं उन्हें अपना एक्ष्रेयर समर्पित करती हूँ कि बे जुबा इस शेहर की मैं ही जुबा हो जाओंगी और चल पड़ी तनहा भी कर तो कारवा हो जाओंगी बहुत स्वागत है मैं बहुत-बहुत अभिनंदन आ нож्ड़ झाओंगी